Hello students, मैं महेश यादव आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel Mazaa math में। आज इस सेशन में हम लोग क्लास 12th के एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, 3 dimensional geometry. तो देखिए, इस चैप्टर में ना स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा डाउट इस बात का होता है कि वो उनको वो सोचते हैं कि हमसे टॉपिक होगा ही नहीं, हमसे चैप्टर होगा ही नहीं, मतलब इस चैप्टर को वो इतना हार्ड समझ के चलते हैं बहुत ज़्यादा। तो देखिए, इस चैप्टर में ऐसा कुछ भी नहीं है, चैप्टर को हार्ड समझने की ज़रूरत नहीं है आपको। जब आप एक्सरसाइज करोगे ना, क्वेश्चंस के अटैम्प्ट करोगे धीरे धीरे, तो आप सीख जाओगे एक्चुअली आपको करना क्या है। यानी कि जो एक 3D है ना, 3D chapter जो आपका इमेजिनेशन पे चलता है, ठीक है। यानी जितना अच्छा आप इस चीज़ों में इसको इमेजिनेशन करके चलोगे उतना ही अच्छे से आप क्वेश्चन करके चलोगे, ठीक है। अब धीरे धीरे जैसे जैसे मैं आपको इसका क्वेश्चन कराता रहूँगा, देखिए, तो उसके हिसाब से धीरे धीरे आपको चैप्टर बहुत ईजिली समझ में आता रहेगा। मैं कोशिश करूँगा आपको कि एक एक टॉपिक को मैं बहुत अच्छे से डिटेल में जाके, डीपली जाके और इजी तरीके से समझाऊँ आपको, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को कि एक्चुअल में है क्या ये। देखो क्या है, सबसे पहला हमारा टॉपिक आता है direction cosines and direction ratio of a line, ठीक है। तो ये होता क्या है, देखो इसके बारे में करते हैं हम लोग। हमने एक फिगर बनाई हुई है, इसमें तीन हमने एक्सिस लिए एक्स वाई जेड, और हमने देखो यहाँ पे एक पॉइंट लिया हुआ है P, X Y Z point कहीं भी, ठीक है। तो हमने देखा कि जो ये लाइन है एक्स के साथ अल्फा एंगल बनाती है, वाई के साथ बीटा और जेड के साथ बनाती है कितना एंगल, गामा एंगल, ठीक है। तो यानी कि हमारे जो एंगल्स बनेंगे क्या बने मिलेंगे हमें, देखो यहाँ पे तीन एंगल मिलेंगे हमें। कौन कौन से मिलेंगे हमें ये देखो, तो हमें मिलेगा यहाँ से कोस की देखे तो कोस अल्फा, कोस बीटा और कोस गामा, तीन मिलेंगे हमें। लिखते हैं हम लोग कौन कौन से, देखो हमें मिलेगा यहाँ पर कोस अल्फा, कोस बीटा और कोस गामा, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, ये हमारे डायरेक्शन रेशियो को किससे डिनोट करते हैं, देखो कोस अल्फा को डिनोट करते हैं हम लोग एल से, कोस बीटा डिनोट करते हैं हम लोग एम से, और कोस गामा को यहाँ पे क्या गामा आएगा हमारा, इसको डिनोट करते हैं हम लोग एन से, ठीक है। बात समझे यहाँ तक। अब देखो ये जो लाइन थी आपकी, ये जो लाइन थी मान लो इसके डायरेक्शन थी आपके पास, ठीक है, यानी कि ये एक साइड में आपकी एक तरफ चल रही है। और मान लो हम क्या करते हैं कि जैसे जब ये लाइन की डायरेक्शन आपके पास इधर थी तो आपने देखा कि आपके पास cos alpha, cos beta, cos gamma angle आपके आ जाते हैं। मान लो हम क्या करते हैं कि इस लाइन की डायरेक्शन को रिवर्स कर देते हैं। मान लो कि इसको, इस लाइन को हम लोग इस तरफ ऐसे बढ़ा देते इधर, ठीक है, इधर ऐसे इधर, तो क्या होगा मैं बताता हूँ देखो कैसे कि ये जो लाइन है इसको रफली बताता हूँ मैं इधर, देखो कि मान ये यहाँ पे ऐसे आपका, ठीक है, और ये लाइन इधर ऐसे एंगल बना के बैठी हुई यहाँ पे क्या एक्स के एक्स एक्सिस के साथ कितना अल्फा एंगल, ठीक है। जब ये डायरेक्शन इधर था, मान लो यदि इस लाइन के डायरेक्शन को हम इधर कर देते हैं ऐसे इधर, तो ये कितना एंगल बनाएगी, यानी यहाँ से इसके बाद जो एंगल बनाएगा वो कितना होगा हमारा, पाई माइनस अल्फा।
होगा या नहीं होगा पाई माइनस अल्फा, ठीक है। तो यानी कि यहाँ से हमारे पास जो डायरेक्शन कोसाइन निकलेंगे वो कौन कौन से निकलेंगे, cos alpha, cos beta, cos gamma निकलेंगे यहाँ से। इसके पास से जो निकलेंगे यहाँ से यदि एंगल बनाते हैं तो फिर से क्या निकलता है, मान लो हमारा निकलता है कोस अल्फा, कोस बीटा और कोस गामा निकलेंगे हमारे, नहीं निकलेंगे। लेकिन जब मान लो हमने लाइन की डायरेक्शन को चेंज कर दिया तो क्या निकलेंगे हमारे पास एंगल्स, वो निकलेंगे cos pi minus alpha, cos pi minus beta और कोस पाई माइनस गामा। समझे बात को यहाँ तक। अब देखो क्या है, तो देखो यहाँ से क्या क्या हो सकता है। देखो तीन तो पॉसिबिलिटीज होगी आपके पास यहाँ पर भाई, एक्स एक्स के साथ क्या होगा आपका अल्फा वाला होगा, वाई के साथ कौन सा होगा बीटा, और जेड के साथ क्या होगा गामा। ये जो तीनों पॉसिबिलिटी थी आपके पास क्या थी, पॉजिटिव साइड की तरफ से थी, और ये जो तीनों पॉसिबिलिटी थी आपके पास नेगेटिव साइड की तरफ थी। यानी जब लाइन जो थी आपके ऊपर की तरफ चल रही थी पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो आपके पास क्या था, कोस अल्फा, कोस बीटा और कोस गामा था। जैसे ही हमने लाइन के डायरेक्शन को बदला तो हमारे पास एंगल्स क्या आए, पाई माइनस अल्फा में आए। यानी एक्स के साथ इसने बनाया पाई माइनस अल्फा, वाई के साथ बनाया पाई माइनस बीटा, जेड के साथ इसने क्या बनाया पाई माइनस गामा बना दिया इसने, ठीक है। तो बात समझे। अब देखो तो क्या है, तो आपने ये बात, तो देखो आपने ये बात देखी कि कोई भी लाइन किसी भी एक्सिस के साथ दो पॉसिबल सेट बना सकता है, ठीक है, एक तो पॉजिटिव के साथ, एक नेगेटिव के साथ। यानी कि कोस अल्फा आपका एल हो गया, कोस बीटा आपका एम हो गया, कोस गामा आपका एन हो गया। यदि मान लो नेगेटिव साइड आता है तो कोस पाई माइनस अल्फा का क्या होगा, माइनस एल होगा, कोस पाई माइनस बीटा क्या होगा आपके पास, माइनस एम होगा, और कोस पाई माइनस गामा आपके पास क्या होगा, माइनस एन होगा। यानी कि क्या होगा, आप लिख सकते हो क्या कि any line has two sets of direction cosines. देखिए अब हम बात करने वाले डायरेक्शन रेशियोज के बारे में, ठीक है। तो देखो डायरेक्शन रेशियोज होते क्या हैं, हम मान लेते हैं। देखो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि डायरेक्शन रेशियो और आपको जो डायरेक्शन कोसाइंस होते हैं इनके बीच में रिलेशन क्या होता है। देखो क्या है, हमने माना 3 पॉइंट्स ले लेते हैं हम लोग, ए बी एंड सी, ठीक है। 3 पॉइंट हमने लिए और हमने बोल दिया कि ये तीनों हमारे पॉइंट्स क्या है, डायरेक्शन रेशियोज है। इसको मैं शॉर्ट में दिखाता हूँ DRS, ठीक है। और हमने पीछे देखा था अभी हमने कि L, M और N हमने लिए थे, ये क्या थे हमारे डायरेक्शन कोसाइन से, ठीक है। तो इनके बीच में रिलेशन बताते हैं, इनके बीच में रिलेशन क्या होता है। देखो कि L by A इक्वल होता है आपका m by B equal होता है आपका n by सी के। तो हम क्या करते हैं, देखो इसको किसी कॉन्स्टेंट के के इक्वल मान लेते हैं। ये क्या आपका कॉन्स्टेंट, हमने इस चीज़ को मान लिया, ठीक है। अब देखो क्या है, अब आप जानते हो एक बात यहाँ पे देखो कि हमारा L square plus M square plus N square is equal to 1 होता है। अब ये 1 कैसे आता है देखो, ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो देखो यहाँ पर जब आपके पास ये तीनों इक्वल चीज़ें हैं तो क्या लिख सकते हो आप इस चीज़ को कि L by ए आपका क्या है, इक्वल है किसके, के के। ऐसे ही आपका m by B किसके इक्वल है, ये भी के के इक्वल होगा, और n by सी भी आपका के के इक्वल होगा। तो यहाँ से आपका L क्या निकलेगा, देखो ए के निकलेगा यहाँ से, m के भी निकल जाएगा, और n क्या होगा आपका, सी के होगा। अब हम क्या करते हैं देखो दोनों तरफ स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है। अब देखो दोनों तरफ स्क्वायर कर दो, यहाँ लिखते हैं हम लोग क्या, स्क्वायरिंग बोथ साइड, ठीक है। अब देखो स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे L का स्क्वायर होगा is equal to क्या होगा, ए स्क्वायर और के स्क्वायर होगा, और m का स्क्वायर क्या होगा आपके पास, b का स्क्वायर होगा और k का स्क्वायर होगा, और n का स्क्वायर आपके पास क्या होगा, c का स्क्वायर होगा और k का स्क्वायर होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग तीन इक्वेशंस को जोड़ देते हैं। हमने मान लिया भाई हमारा ये फर्स्ट इक्वेशन है, हमने इसको मान लिया सेकंड इक्वेशन अपना, और इसको हमने मान लिया क्या, थर्ड इक्वेशन, ठीक है। हम क्या करते हैं, तीन इक्वेशंस को जोड़ देते हैं। लिखो यहाँ पे कि ऐड ऑल इक्वेशंस। देखो बात को समझना धीरे धीरे, थोड़ा समझने लायक चैप्टर है ये, क्योंकि जैसे जैसे हम लोग क्वेश्चन करेंगे तब आपकी स्पीड्स में बढ़ती चली जाएगी। तो क्या है कि तीनों इक्वेशन हम ऐड करेंगे, तो देखो अब हम तीनों इक्वेशंस को ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलता है इधर कि L square plus M square plus N square, यानी जो बराबर के लेफ्ट हैंड साइड इक्वल के लेफ्ट हैंड साइड है उनको हम लेफ्ट हैंड साइड ऐड कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पे क्या आता है आपका, A square K square plus B square K square plus C square K square, ठीक है। तो देखो क्या करते हैं हम लोग, इसको ऐसे रहने देते हैं कि L square plus M square plus N square is equal to, यहाँ से हम लोग के स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं। हमने कॉमन लिया, क्या मिलेगा हमें, A square plus B square plus C square. अब हम जानते हैं कि हमारा एल स्क्वायर प्लस में एम स्क्वायर प्लस में एन स्क्वायर क्या होता है, 1 होता है। ये वैल्यू को हम यहाँ पर डाल दें तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ से 1 मिलेगा। 1 is equal to क्या होगा हमारा, K square is equal to into A square plus में B square plus C square. तो देखो ये नीचे आ जाएगा हमारा, ठीक है। तो देखो हमें से के स्क्वायर क्या मिलेगा हमें, हमें मिलता है 1 upon a square plus b square plus c square, ठीक है। अब यहाँ से के की वैल्यू निकालते हैं हम लोग, तो देखो के की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास यहाँ पर, ये हमें मिलता है plus minus 1 upon square root लग जाएगा इसके ऊपर, यानी कि a square plus b square plus c square, यानी ये हमारी के की वैल्यू आ जाती है, ठीक है। अब देखो यहाँ से हम लोग डायरेक्शन कोसाइंस निकालते हैं अपने। हमारा डायरेक्शन कोसाइन क्या था, L by a is equal to 1 था। देखो क्या था हमारे पास डायरेक्शन कोसाइंस हमारे थे कि L by a is equal to m by b is equal to n by c is equal to k था। और हमने ये भी आपको दिखाया था कि एल is equal to हमारे पास क्या था, ए के था, और एम is equal to हमारे पास बी के था, और एन is equal to हमारे पास सी के था, ठीक है। अब देखो तो एल क्या निकलेगा हमारा, ए हमारे पास सेम रहेगा, के की वैल्यू डाल दे तो 1 अपॉन में आ जाएगा, वो क्या आएगा हमारे पास, a square plus b square plus c square का स्क्वायर रूट। और जो ये वैल्यू होगी कैसी होगी, प्लस माइनस में होगी, ठीक है। ऐसे हमारे पास एम की वैल्यू आ जाएगी, वो क्या आएगी हमारे पास, देखो प्लस माइनस में आएगी ये भी, तो क्या होगा बी अपॉन में क्या आएगा हमारे पास, b upon a square plus b square plus c square, इसका स्क्वायर रूट होगा हमारे पास। ऐसे हमारे पास एन की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास क्या होगी, plus minus c divided by क्या होगा हमारे पास, a square plus b square plus c square, इसका स्क्वायर रूट हो जाएगा। यानी ये हमारे पास जो वैल्यू होती है किसकी आ जाती है हमारे पास, डायरेक्शन कोसाइंस की, ठीक है। अब देखो तो आपने देखा कि यहाँ पर सभी के सामने प्लस माइनस साइन आया हुआ है, इसका मतलब क्या है, सेट ऑफ डायरेक्शन रेशियोज। मैंने आपको पीछे बताया था थोड़ी देर पहले कि जो डायरेक्शन कोसाइंस क्या होंगे, सेट ऑफ डायरेक्शन रेशियोज होंगे। अब तो प्लस माइनस से पता चल रहा है ना कि सेट ऑफ डायरेक्शन रेशियोज है क्या है, दो है, प्लस है और एक बार माइनस है, ठीक है। यानी क्वेश्चन में जब भी आपको डायरेक्शन रेशियो दिए हुए होंगे, डायरेक्शन रेशियो दिए हुए होंगे तो आप आराम से डायरेक्शन कोसाइंस की वैल्यू को निकाल सकते हो आराम से। यानी आपके पास जब ए बी और सी की वैल्यू गिवन होगी तो आपके पास एल एम और एन की वैल्यू निकालना आसान हो जाएगा। अब हम देखिए अपना दूसरा टॉपिक देखते हैं, direction cosines of a line passing through 2 points, ठीक है। अब इसमें क्या है कि देखो आपको क्या है, एक गिवन है, एक लाइन गिवन है जिसके दो पॉइंट्स आपके पास पी और क्यू। जो पी पॉइंट्स है उसके कोऑर्डिनेट्स आपके पास क्या x1 y1 z1, और क्यू के आपके पास कोऑर्डिनेट्स हैं x2 y2 और z2। तो उसके देखो डायरेक्शन कोसाइंस क्या होंगे हम वो निकालते हैं, ठीक है। तो डायरेक्शन कोसाइंस एक्चुअल में होते क्या आप जानते हो, हमने पीछे देखे थे हमारे पास क्या होते हैं, जैसे कोस अल्फा और कोस बीटा और कोस गामा, ये तो होते हैं हमारे पास। तो देखो मैं आपसे कोई भी एक सोल्व करके दिखाता हूँ तो वहाँ से आप समझ जाएंगे कि तीनों में कैसे वैल्यूज़ को आती है, ठीक है। अब देखो क्या है, यानी कि डायरेक्शन कोसाइंस इस लाइन के लिए आपके पास होंगे क्या, मैं आपको बता देता हूँ डायरेक्ट। देखो इसके लिए जो आपके पास कोस अल्फा है, इसके जो डायरेक्शन कोसाइंस होंगे आपके पास क्या होंगे, वो होंगे x2 minus x1 divided by PQ होंगे।
और कोस बीटा यानी जो दूसरा वाला डायरेक्शन कोसाइन होगा, यानी कि इसको एम भी लिख सकते हैं, वो क्या होगा आपके पास, ये होगा y2 minus y1 divided by क्या होगा आपके पास, PQ होगा। और तीसरा वाला कौन सा आपके पास, कोस गामा, ये क्या होगा आपके पास, z2 minus z1 divided by PQ, ठीक है। अब आपके मन में सवाल होगा कि ये आया कैसे, ठीक है। देखो क्या है, मैं आपको एक्सप्लेन करके दिखाता हूँ इस पूरी चीज़ को, समझो। देखो क्या है, ये इधर आपको देखो PQ एक लाइन दी हुई है, ठीक है, समझ रहे हो। तो हम क्या करते हैं, देखो इसके लिए एक ट्रायंगल बना लेते हैं पूरा, यानी कि पूरे एक देखो परपेंडिकुलर डालते हैं ऐसे, ये हमने इधर ऐसे बनाया और ये नीचे हमने ऐसे ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब बात को समझो, ये हमारा 90 डिग्री एंगल हो गया, ठीक है। हम क्या निकाल रहे हैं, कोस अल्फा ही तो निकाल रहे हैं। मान लो मैं थोड़ी देर के लिए इसको x मान लेता हूँ, ठीक है। एक्चुअली हमारा x ये वाला होता है, बट मैं सिर्फ आपको सोल्व करके दिखा रहा हूँ, देखो कैसे हो रहा है। तो इसको मैं कुछ देर के लिए अपना x मान लेता हूँ, ठीक है। अब जब हमने पीछे देखा था कि हमारा जो लाइन थी हमारे पास, जो एक्स एक्सिस के साथ हमेशा अल्फा एंगल बनाती थी, तो यहाँ पे क्या होगा, ये एंगल जो हमारा बनेगा कौन सा होगा, अल्फा एंगल होगा, नहीं होगा। तो देखो अल्फा एंगल होगा तो आप जानते हो कोस अल्फा आपके पास होता क्या है। देखो यहाँ पर कोस अल्फा आपके पास होता क्या है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है आपके पास, आप ये बात इजीली जानते हो। अब देखो क्या है, जब ये पॉइंट एक्स एक्सिस के लिए x2 line लेके चल रहा है तो यहाँ पर भी तो ये x2 ही होगा ना एक्स एक्सिस पर। तो देखो जब मान लो एक्सिस एक्स है तो एक्सिस के लिए आप इधर चलोगे ना, ऐसे इधर मूवमेंट करोगे, वो तो पॉइंट है, लेकिन ये पॉइंट की जो डायरेक्शन होगी इस पॉइंट पर देखो यहाँ पर ये क्या होगा, x2 होगा यहाँ पर, और इस पॉइंट के लिए यहाँ पर क्या होगा आपके पास, x1 होगा। तो यानी कि जो ये डिस्टेंस होगा P से इस पॉइंट को, देखो मैं R नाम दे देता हूँ इसको, हम इसको नाम देते हैं कौन सा, R, ठीक है। ये हमारा पॉइंट R हो गया, ठीक है। अब देखो क्या है, तो जो ये आर पॉइंट है इसके बीच के जो डिस्टेंस होगा कितना हो जाएगा आपके पास, देखो x2 में से x1 minus हो जाएगा, आप जानते हैं इस चीज़ को, x2 minus x1 होगा। तो जब ये यहाँ पे x2 minus x1 होगा तो देखो जो ये वाला लाइन होगी ये भी तो हमारा x2 minus x1 ही होगा ना, होगा। तो देखो यहाँ से हमारा जो कोस अल्फा उसका बेस कितना होगा हमारे पास, x2 minus x1 हो गया, ठीक है, डिवाइडेड बाई आपके पास क्या होता है, हाइपोटेन्यूज। तो देखो PQ hypotenuse है या नहीं है, देखो PQ एक हाइपोटेन्यूज का वर्क कर रहा है, तो नीचे क्या आ जाएगा आपके पास, PQ। यानी कि इस तरीके से आपके पास जो है तो डायरेक्शन कोसाइंस आपके आते हैं। तो यानी ये तीनों चीजें क्या आपके पास, डायरेक्शन कोसाइंस ही तो आपके पास, बात को समझे नहीं समझे, ठीक है। अब आपसे कोई पूछ ले यहाँ पे डायरेक्शन रेशियोज क्या होंगे भाई इस क्वेश्चन के अंदर, तो देखो क्या होंगे, यानी जब आपसे कोई डायरेक्शन रेशियोज को पूछ लेता है यहाँ पर तो निकाल दो क्या हो गया आपका डायरेक्शन रेशियोज, वो आपके होंगे x2 minus x1 और y2 minus y1 और z2 minus z1 आपके पास होंगे, ठीक है। या फिर और आपके पास ये भी तो हो सकते हैं ना कि x1 minus x2 हो सकता है आपके पास, या फिर y1 minus y2, या फिर z1 minus z2, ये आपका डायरेक्शन रेशियो हो सकते हैं आपके, ठीक है। बात को समझे। अब देखो यहाँ पर आपके मन में एक डाउट आना चाहिए कि हमने यहाँ पे देखो, हमने पीछे पढ़ा था कि डायरेक्शन कोसाइन जो होते हैं सेट होता है, और हमने तो यहाँ पे मोड भी नहीं लिया किसी का, हमने यहाँ पे बिना मोड के सीधा क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं, देखो बात को समझो। यहाँ पर क्या है कि ये जो दोनों पॉइंट्स हैं मैंने देखो पॉजिटिव साइड पे लिए हैं। हमने क्या पढ़ा था पीछे कि जो डायरेक्शन कोसाइंस होते हैं वो सेट ऑफ डायरेक्शन रेशियोज होते हैं, होते नहीं होते हैं, ठीक है। सेट होता पूरा, नहीं पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा। तो इसका मतलब क्या होगा कि आपके पास जो भी आपके पास है जो ये तीनों के तीनों निकलेंगे, इसमें निकलेंगे या तो पॉजिटिव होंगे या फिर क्या होंगे, नेगेटिव होंगे आपके पास, होंगे या नहीं होंगे, ठीक है। तो देखो जब आपके पास पॉइंट्स जो लोगे आप P और Q दोनों पॉइंट्स, जब आप पॉइंट्स को मैं बताता हूँ, देखो यहाँ पे फिर से ये मान लो बना लेते हैं ऐसे, देखो जब आप पॉइंट्स को क्या करते हो कि पॉजिटिव साइड में लेके चलते हो, तो जब डायरेक्शन कोसाइंस लोगे वो कौन से लोगे आप, L M और N लोगे, प्लस के लोगे, ठीक है। और जब आपके पॉइंट जो नेगेटिव साइड आ जाते हैं आपके, तो क्या लोगे आप लोग, डायरेक्शन कोसाइन जो लोगे वो क्या लोगे, माइनस L minus M और माइनस N लोगे। बात को समझे यहाँ तक, ठीक है। अब क्या है, मान लो आपसे डाउट ये दे दिया जाए कि एक पॉइंट आपका नेगेटिव आ जाए मान लो, और दूसरा पॉइंट आपका पॉजिटिव साइड आ जाए, ठीक है, यानी कि एक पॉइंट नेगेटिव और एक पॉइंट पॉजिटिव, तो आपके डायरेक्शन रेशियोज क्या होंगे, डायरेक्शन कोसाइंस क्या होंगे। देखो क्या है, तो देखो क्या होता है उसके अंदर, जो डायरेक्शन रेशियोज पर डिपेंड करता है, यानी उसके डायरेक्शन रेशियो के मैग्नीट्यूड पर यानी डिपेंड करेगा कि x2 minus x1 की जो वैल्यू आती है वो क्या आती है, उस चीज़ के आपके ऊपर जो L और M और N जो होते हैं उनकी जो वैल्यू प्लस होगी या माइनस होगी वो यहाँ पर डिपेंड करेगा, ठीक है। ये आपका डायरेक्शन रेशियोज होते हैं। अब देखो इसके अंदर हमारी एक और चीज़ बच जाती है PQ की, भाई PQ की वैल्यू आपके पास क्या होगी, ठीक है। तो देखो PQ की वैल्यू बताता हूँ मैं आपको। जो यहाँ पे PQ होगा आपका, इसकी वैल्यू आपके पास क्या होगी, ये होगी आपके पास कि x2 minus x1 का होल स्क्वायर, यानी जो तीनों डायरेक्शन रेशियोज आपके, इन सभी के होल स्क्वायर आप क्या करना है, ऐड कर देना है, और फिर उसका स्क्वायर रूट, यानी कि ये क्या हो जाएगा z2 minus z1 का होल स्क्वायर, इस टोटल का स्क्वायर रूट, ये आपका क्या होगा, PQ की वैल्यू होगी, ठीक है। अब देखो इसके ऊपर मैं कुछ और चीज़ आपको सोल्व करके बताता हूँ। तो देखो हम एक आखिरी चीज़ और करने वाले इस चीज़ के अंदर। देखो आप जानते हो कंडीशन ऑफ पैरेललिज्म, एक चीज़ और करने वाले हम लोग, ये वाली कंडीशन ऑफ पैरेललिज्म, ठीक है। तो देखिए इसका मैं डायरेक्ट आपको रूल्स बता देता हूँ, रूल्स क्या होते हैं इसके। यानी जब आपके पास लाइंस जो होती है पैरेलल होंगी, तो सबसे पहला क्या है, जब लाइंस आपके पास पैरेलल होती है तो क्या होगा आपके पास, यानी जो डायरेक्शन रेशियोज होते हैं आपके लाइंस के, तो क्या होगा, यानी a1 by a2 is equal to b1 by b2 is equal to क्या होगा आपके पास, c1 by c2 is equal to k। यानी k यहाँ पे क्या है, कोई भी एक कॉन्स्टेंट है, ठीक है।
और देखो दूसरी कंडीशन क्या है आपके पास यहाँ पर, वो होगी मान लो परपेंडिकुलर की कंडीशन जो आपके पास हो जाती है तो, ठीक है। यानी परपेंडिकुलर में आपके पास देखो क्या होगा कि जो a1 into a2 आपके पास क्या होगा, a1 into a2 plus b1 into b2 plus c1 into c2 आपके पास क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो देखो यहाँ पर मेरे को एक और चीज़ याद आ जाती है इस चीज़ को देखते हुए, मान लो यहाँ पे कॉन्स्टेंट के है, तो देखो एक चीज़ बताता हूँ आपको मैं। यहाँ पर आपने एक चीज़ सुनी होगी कोलिनियरिटी की, ये कोलिनियर लाइंस कब होती है। देखो को का मतलब यहाँ पे हिंदी में क्या होता है, एक साथ, आप लोग जानते हो इस चीज़ का तो, ठीक है। यानी कि दो चीज़ें लीनियर हो जो एक साथ हो। देखो कैसे, मान लो आपके पास कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, कोई लाइंस है, जैसे एक ये पॉइंट है यहाँ पर, दूसरा पॉइंट मैंने ले लिया, तीन पॉइंट मैंने ले लिए, इनको लाइन बना दिया मैंने इसे, ठीक है, बात को समझो। और इनके हम लोग पॉइंट्स ले लेते हैं कुछ भी, इन लाइंस के हमने पॉइंट्स ले लेते हैं, देखो, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात किस चीज़ की कर रहे हैं, कोलिनियरिटी की। तो देखो इसमें क्या होता है, जब एक पेयर ऑफ लाइंस, यानी एक लाइन जो है आपस में देखो पैरेलल है, यानी हम मानते हैं कि जब इन दो लाइंस हमने माना से ये पॉइंट ए ले लिया, हमने ये बी ले लिया, ये सी ले लिया, ठीक है। हमने यहाँ पे देखो ए बी को हम लोग एक लाइन मानते हैं और बी सी को एक अलग लाइन मानते हैं, ठीक है। तो देखो हम ये ए बी सी के तीन पॉइंट्स ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। अब देखो क्या है, जो आपका ए बी और बी सी ये कोलिनियर कब हो सकते हैं, जब आपके पास क्या हो कि ए बी जो लाइन हो पैरेलल हो बी सी के, और इनका एक पॉइंट यानी कोई भी एक पॉइंट बी जैसे हमने मान लिया क्या हो, कॉमन पॉइंट हो, ठीक है। तो ऐसे पॉइंट्स आपके क्या होते हैं, कोलिनियर होते हैं। और देखो जब लाइन पैरेलल होगी आपकी, अब तो जो आप जानते हैं पैरेललिज्म की कंडीशन क्या होती है कि a1 by a2 is equal to b1 by b2 is equal to क्या होना चाहिए आपका c1 by c2 is equal to k, यानी ये इनका रेशियो किसी भी कॉन्स्टेंट के के इक्वल आना चाहिए, ठीक है। तो देखो क्या है, अब हमने जब ये तीन पॉइंट्स लिए तो हम क्या करते हैं, देखो अपने ए बी के पॉइंट्स निकालते हैं, यानी हमारे पास ए बी के पॉइंट्स क्या आते हैं, देखो तो -1 -1 क्या होगा, -2, 2 -3 क्या होगा हमारे पास, -1 होगा, और 7 -5 हमारे पास क्या होगा, 2 होगा, ठीक है। ऐसे ही हम लोग अपने बी सी के जब पॉइंट्स निकालते हैं तो हमें क्या मिलेगा, 3 माइनस -1 यानी क्या होगा, प्लस का 4 होगा। हम निकालते हैं कि ये हमारे पास क्या होगा, यहाँ पर देखो 4 -2 यानी कि प्लस का 2 होगा हमारे पास, और 3 -7 यानी क्या होगा हमारे पास, -4 होगा, ठीक है। अब देखो तो ये हमारे पास क्या है, a1 b1 c1 a2 b2 c2, ठीक है। अब देखो इन पॉइंट्स को हम अपने पैरेललिज्म कंडीशन में डालते हैं, क्या मिलता है हमें, देखो कि -2 divided by 4 is equal to -1 divided by 2 is equal to 2 by -4 मिलता है। ये 2 पर कैंसिल, ये 1 और 2 पर कैंसिल, नहीं क्या मिला हमें टोटल, देखो -1 बाई 2। ये तीनों का रेशियो हमें किसी कांस्टेंट के इक्वल मिला है, नहीं मिला? यानी कि जब हमें तीनों का रेशियो कांस्टेंट किसी के इक्वल मिलता है, इसका मतलब क्या होगा, ये लाइन्स आपकी कैसी होंगी, पैर कोलिनियर होंगी, ठीक है।